हेलो दोस्तों, नमस्कार। ADITYA CLASSES Exam Guru channel में आप सबका स्वागत है। आइए आज का प्रश्न जो है हम लोग को करंट अफेयर जीके जीएस से संबंधित रहेंगे, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। ध्यान से इसको समझिएगा, आंसर दीजिएगा, संभव हो तो उसे नोट कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले गणेश जी का नाम लेते हुए श्री ओम श्री गणेशाय नमः आते हैं। उसके बाद ये टेस्ट जो हुआ था, टेस्ट नंबर टेन ए का इस ये रिजल्ट है। इसमें जो है Anurag, doctor Pradeep Shukla, doctor Adarsh, Jagriti Gupta, doctor Arun Kumar Yadav और सी एल गौड़, उसके बाद अमन गुप्ता, इन लोग का साठ नंबर है। बाकी अंठावन नंबर में देखेंगे कि मीना वर्मा, डॉक्टर शालिनी सिंह, शिव नारायण मिश्रा, आतिश सिंह, मनोरमा चौरसिया और शिवनाथ सिन्हा जी का है। ठीक है, तो आइए देखते हैं प्रश्न क्या है। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं और आज का पहला प्रश्न है, किन भारतीय कर्मियों को, ध्यान समझेंगे सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम की दृष्टि से, किन भारतीय कर्मियों को W H O global health leaders award 2022 प्राप्त हुआ है? ठीक है, एनडीआरएफ कर्मी को, कोविड नाइन्टीन स्वास्थ्य कर्मी को, आशा कर्मी को, पोलियो कर्मी को, तो इसका आंसर होगा आशा कर्मी को। ठीक है, आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर, और टू है जो है क्वेश्चन नंबर टू, एक मिनट, हाँ, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा जैव भंडार विश्व श्रृंखला के जैव भंडार आरक्षित क्षेत्रों में सम्मिलित नहीं है? पहला ऑप्शन है, जब तो मैं प्रश्न पढ़ूं आप चाहें तो कमेंट में आंसर दे सकते हैं। पहला है मानस, दूसरा नंदा देवी, तीसरा मन्नार की खाड़ी, चौथा नीलगिरी। तो इसका आंसर होगा जो है मानस। दूसरे का आंसर होगा, पहला आंसर मानस होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित जैवमंडल राज्य नहीं है? कंचनजंगा सिक्किम, क्या ये सही है? कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश, क्या ये सही है? दिहांग दिवांग क्या उत्तराखंड में सही है? और शेषाचलम आंध्र प्रदेश, इसमें से कह रहा है कौन सा जैवमंडल राज्य सही नहीं, जोड़ा सही नहीं है, तो इसका आंसर होगा सी आंसर सही है, क्योंकि ये है आपका अरुणाचल प्रदेश में। क्या है दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत का पहला चौदह लेन मार्ग एक्सप्रेस वे कौन सा है? इंपॉर्टेंट है और इसे नोट कर लीजिएगा, ये आ सकता है आपकी परीक्षा में। Yamuna expressway, Delhi Meerut expressway, Mumbai Pune expressway, Agra Lucknow expressway, तो इसका आंसर होगा दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे। ठीक है, ग्रामीण क्षेत्रों के दूर दराज के छात्र भी इसको देखते हैं, जिन्हें डेली एक डेढ़ जीबी डाटा मिलता होगा, उनको देखते हुए इसीलिए पॉइंट टू पॉइंट बात की जा रही है। और जो लोग परचेज कर चुके हैं उनको सूचना देना था। अब इसके बाद जो वीडियो हम लोग के आएंगे वो जो है थियरी पे भी होंगे और जो है क्वेश्चन आंसर इस टाइप के भी होंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं फिलासफी ऑफ द बम के लेखक कौन है? रास बिहारी बोस, भगत सिंह, भगवती चरण वोहरा, बटुकेश्वर दत्त। इसका आंसर हो जाएगा भगवती चरण वोहरा, सी आंसर इसके हो जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व के पहले नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? पहला ऑप्शन है हरियाणा, दूसरा गुजरात, तीसरा उत्तर प्रदेश और चौथा मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर होगा गुजरात, आंसर इसका सही है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। भारत में भारत में गरीबी का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रीय सांख्यिकी द्वारा, गरीबी राष्ट्रीय गरीबी आयोग द्वारा, तीसरा है राष्ट्रीय योजना आयोग द्वारा, चौथा है नीति आयोग के कार्यदल द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा जो है नीति आयोग के कार्यदल द्वारा, यानी सातवें का डी आंसर क्या होगा, सही हो जाएगा। ठीक है, आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। कोविड नाइन्टीन महामारी के समय सफरिंग साइलेंस शीर्षक से नाइजर देश को रिपोर्ट किस संस्था ने जारी किया था? विश्व बैंक ने, यूनिसेफ ने, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने, यूएनएचसीआर ने। कमेंट बॉक्स में बताइए क्या इसका आंसर होगा, और इसका आंसर होगा यूनिसेफ, यानी दूसरा इसका आंसर ये होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से उच्चतम न्यायालय ने जीविका का अधिकार, निजता का अधिकार, सम्मान का अधिकार एवं सुनवाई का अधिकार निकाले हैं? अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 22। तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद 21, आंसर क्या होगा, सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सी समिति सार्वजनिक बैंकों के समेकन से संबंधित नहीं है? रंगराजन समिति, नरसिंहम समिति, लीलाधर समिति, नायक समिति। तो नहीं पूछ रहा है तो इसमें रंगराजन समिति का मतलब इससे नहीं है, बैंकिंग से ये जो है संबंधित है। जैसे बैंकिंग सुधार के लिए नरसिंहम समिति आई थी। रंगराजन समिति जो है नेसो की स्थापना किया था, आपको मालूम होगा। भारत में इसकी स्थापना जून 2019 में कर दिया गया और रंगराजन समिति के सिफारिश पे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे आते हैं। अकबर के शासनकाल में किस ग्रंथ का बहर उल असमार के शीर्षक से फारसी में अनुवाद किया गया? राजतरंगिणी का, योग वशिष्ठ का, अर्थशास्त्र का, पंचतंत्र का। तो इसका आंसर होगा राजतरंगिणी। याद रखिएगा, कश्मीर का इतिहास किसमें लिखा गया है? राजतरंगिणी में लिखा गया है, जिसको कल्हण ने लिखा 1148 और 1150 के बीच में लिखा। कल्हण जो है कश्मीर के राजा जय सिंह के दरबारी कवि थे। और याद रखिएगा, राजतरंगिणी जो है अकबर को इतना अच्छा लगा कि रात में जग के इसको पढ़ा था और इसको तीन भागों में लिखा गया, तीन लोगों ने इसको अपडेट किया था। आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे। रिपब्लिक पार्टी ऑफ इंडिया के संस्थापक कौन है? Doctor B R Ambedkar, Subhash Chandra Bose, Charu Majumdar, doctor Ram Manohar Lohia. तो रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के संस्थापक doctor B R Ambedkar, answer आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह पे आते हैं। प्राण योजना के अंतर्गत किस भारतीय संस्थान द्वारा इंटेंसिव केयर यूनिट स्तरीय वेंटिलेटर विकसित किया गया? I I S C, बेंगलुरु के द्वारा, आईआईटी खड़गपुर के द्वारा, एम्स दिल्ली के द्वारा, एम्स पटना के द्वारा। याद रखिएगा प्राण योजना, तो ये आपका हो जाएगा आईआईएससी बेंगलुरु के द्वारा। वैश्विक भूख सूचकांक स्कोर को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सूचकांक सही नहीं है? जो है शिशु मृत्यु दर, अल्प पोषण, बाल अपक्षय और जो है बच्चे का अल्प विकास। याद रखिएगा ये सूचकांक कौन सा है? भूख सूचकांक जो है स्कोर में ले, इसमें जो है शिशु का मृत्यु दर नहीं देखा जाता है, इसलिए आंसर आपका ए आंसर हो जाएगा। पंद्रह पे आते हैं, उस डिजिटल प्लेटफॉर्म का नाम क्या है जिसके प्रयोग से भारत के उच्चतम न्यायालय ने अपना अंतरिम स्थगन और जमानत आदेशों को त्वरित संप्रेषण शुरू किया? यानी भारत में सबसे अधिक जो केस हैं, केस के निपटारा के लिए सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि एक सॉफ्टवेयर को जो है उसने लॉन्च किया और उस सॉफ्टवेयर का नाम क्या है? फास्टर, यानी डी आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, आते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आपको हमारी टीम मेंबर द्वारा एक टेस्ट पेपर तैयार किया गया है, जो ये जिसकी वैलिडिटी जब तक इक्यावन का एग्जाम ना हो जाए UPHESC का, तब तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। ये इसका रेट उन्नीस सौ निन्यानवे है, लेकिन एग्जाम टलने की वजह से अभी इसका रेट नौ सौ निन्यानवे में दिया जा रहा है। और इसमें फ्री में पीडीएफ नोट्स हिंदी इंग्लिश में है, मॉडल पेपर है, सिलेबस वाइज टेस्ट है, ग्रुप वाइज टेस्ट है, सॉल्वर पेपर है और सिक्स यूनिट टेस्ट है। टेस्ट वाइज वैलिडिटी एग्जाम तक रहेगी। और इसके लिए आप जो नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा इसमें आप हेलो लिख के भेजेंगे, आपको एक सॉफ्टवेयर की लिंक जाएगी और उस लिंक से आप इंस्टॉल करके फ्री में पड़े वीडियो से और जो पीडीएफ टेस्ट को दे सकते हैं और आपको अच्छा लगे तो परचेज कर लीजिएगा। जो लोग इस वीडियो को अभी तक लाइक ना किए हों लाइक कर लीजिए ताकि उनको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो मिलता रहे। और जितने लोग सब्सक्राइब ना किए हों सब्सक्राइब करिए। बाकी Telegram ग्रुप में भी जुड़ने से आपको लाभ ये होगा कि कोई भी वीडियो दिया जाता है उसकी लिंक और सूचना सबसे पहले उसमें दे दी जाती है। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह पे Chandrayaan two rover, Chandrayaan two rover जो प्रज्ञान नामक एक विद्युत उत्पादन प्रणाली के निम्नलिखित में से क्या है? छह पहियों वाला रोबोटिक वाहन, चार पहियों वाला रोबोटिक वाहन, दस पहियों वाला रोबोटिक वाहन, आठ पहियों वाला रोबोटिक वाहन। तो याद रखिएगा छह पहियों वाला रोबोटिक वाहन है, यानी चंद्रयान टू क्या है? छह पहियों वाला रोबोटिक वाहन है। ठीक है, तो आइए नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे, ऋग्वेद में उल्लिखित दशराज युद्ध किस तट पे? अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए कि भारत का प्रथम युद्ध कौन सा था तो याद रखिएगा दशराज युद्ध किस तट पे लड़ा गया? विपाशा तट यानी ब्यास नदी, पारस्वी तट यानी रावी नदी, सतलुजी तट यानी सतलज नदी, वितास्ता तट यानी झेलम नदी। तो इसका आंसर हो जाएगा रावी के तट पे भारत का प्रथम युद्ध लड़ा गया, इसी को पारस्वी के नाम से या रावी नदी के नाम से इसको भी जाना जाता है। ठीक है, इसको ब्यास नदी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह, संविधान का कौन सा अनुच्छेद न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके सिलेबस में भी है न्यायपालिका क्या कार्यपालिका, न्यायपालिका और कार्यपालिका अलग रह के ही सुचारू रूप से काम कर सकते हैं। तो किस अनुच्छेद में इनके पृथक्करण का वर्णन है? तो इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद पचास। लेकिन विधायिका यानी विधायिका और कार्यपालिका के लोग एक साथ मिलकर ही काम करते हैं। ठीक है, याद देखिएगा कैबिनेट मंत्री जो होंगे तो कार्यपालिका के हो जाएंगे और जब वो बिल पास करेंगे तो विधायिका के हो जाते हैं। 48 में कृषि और पशुपालन की व्यवस्था हो तो इसकी वर्णन किया गया है। पर्यावरण धरोहर की रक्षा 48 क में है। अंतर्राष्ट्रीय शांति की बात 51 में की गई है और इसका आंसर जो है आपका सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 पे आते हैं। लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? आप कमेंट बॉक्स में बताइए कौन करता है। प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा स्पीकर, राज्यसभा के सभापति। तो इसका आंसर हो जाएंगे लोकसभा स्पीकर, ये आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 पे SIPRI की उपयुक्त रिपोर्ट के अनुसार 2018-22 के दौरान अमेरिकी हथियारों का सबसे बड़ा क्रेता राष्ट्र कौन सा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा, चूंकि 22 तक का ये रिपोर्ट है, अभी 23 चल ही रहा है। Bharat, Saudi Arab, Australia, Pakistan, answer होगा आपका सऊदी अरब, ये आप निशान लगाइएगा इसका। इकोनॉमिक टाइम्स के वर्ष 2022 के कॉर्पोरेट एक्सीलेंस पुरस्कारों के तहत निम्नलिखित में से किस उद्यमी को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार मार्च 2023 में दिया गया? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है और ये करंट का है आपका, याद रखिएगा। लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार मार्च 2023 में दिया गया सुनील मित्तल को, आरती कृष्णा को, एस चंद्रशेखर को, शिव नडार को। याद रखिएगा शिव नडार ये किस कंपनी से संबंधित है? सीएल कंपनी से, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 22 पे। कैच द रेन अभियान इंपॉर्टेंट है। कैच द रेन अभियान की शुरुआत किसके अंतर्गत की गई? राष्ट्रीय जलवायु मिशन, राष्ट्रीय जल मिशन, राष्ट्रीय मृदा मिशन, राष्ट्रीय विज्ञान मिशन। तो इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय जल मिशन के अंतर्गत की गई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23, हाल ही में फरवरी 2023 में मध्य पूर्व में आए भीषण भूकंप से जान माल की सर्वाधिक क्षति किस देश में हुई? तुर्की में, सीरिया में, लेबनान में और ईरान में। तो याद रखिएगा सबसे अधिक तो तुर्की में हुआ, लेकिन सीरिया भी इससे प्रभावित रहा मित्रों, इसलिए यहाँ आप दोनों दिया है तो तुर्की लगाएंगे। और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है किस ऑपरेशन के तहत भारत ने जो है तुर्की की मदद किया, उस ऑपरेशन का नाम आपको बताना होगा, ठीक है। दूसरा बताइएगा कि यूक्रेन में भारतीय किस अभियान के तहत भारतीयों को लाया गया। अभी हाल की न्यूज है सूडान से भी भारतीयों को लाया गया, तो तीनों बताइएगा किस ऑपरेशन के तहत भारत में लाया गया, कमेंट करके आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक के पठार से नहीं निकलती है? याद रखिएगा छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पर अमरकंटक का पठार है, तो कौन सी नदी नहीं निकलती है? गोदावरी नदी, नर्मदा नदी, तवा नदी, सोन नदी। आंसर हो जाएगा गोदावरी नदी, क्योंकि ये नासिक के त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी से निकलती है, इसलिए ये बाकी जो है नर्मदा नदी तो यही एक ऐसी नदी है जो उल्टा बहती है और खंभात की खाड़ी में जाती है। सोन नदी पटना में जाती है, ठीक है, गंगा की सहायक नदी बन जाती है।
पच्चीसवां प्रश्न देखेंगे, भारत ने जुलाई 2022 से किस आकार की चिन्हित एकल उपयोग वाली प्लास्टिक वस्तुओं पर प्रतिबंध लगा दिया? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, देखिएगा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। यानी किस जुलाई 2022 से, 1 जुलाई 2022 से प्लास्टिक बंद हुआ था भारत में, आप सब जानते होंगे। किस आकार की चिन्हित एकल उपयोग वाली प्लास्टिक वस्तु पर प्रतिबंध लगा दिया? तो वो 100 माइक्रो से कम वाली को उन्होंने क्या किया, रोक लगा दिया। छठवां देखते हैं, धर्म गार्जियन निम्नलिखित में से, छब्बीसवां प्रश्न, धर्म गार्जियन निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच एक सामरिक सहयोग है? भारत व अमेरिका, भारत व चीन, भारत व रूस। आंसर होगा भारत व जापान। तो आंसर क्या होगा? भारत व जापान। ठीक है, 27 देखते हैं, 2022 में किस टाइगर रिजर्व ने प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय टी एक्स टू पुरस्कार जीता? Pilibhit tiger reserve, Manas tiger reserve, Annamalai tiger reserve और सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। आंसर होगा सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। ये है कहाँ? तमिलनाडु में। याद रखिएगा, आपके एग्जाम में की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ये आ सकता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 28, कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य में है? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, तमिलनाडु। ठीक है, तो याद रखिएगा इसका आंसर होगा कर्नाटक और तमिलनाडु। और कुछ थोड़ा आप कभी-कभी क्या होता है ना कि पढ़ाने के सीक्वेंस में, फ्रिक्वेंसी में जो है कुछ बताते हैं, सोचते हैं कुछ और बोल देते हैं कुछ और। तो याद रखिएगा कावेरी जल विवाद जो है कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है। और गोल्ड एटीएम याद रखिएगा हैदराबाद में है। गोल्ड एटीएम कहाँ खुला? हैदराबाद में। भारत का प्रथम गोल्ड एटीएम हैदराबाद में और ग्रेन अनाज का कहाँ? गुड़गांव में, याद रखिएगा। ठीक है, और कावेरी जल विवाद कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में। आइए देखते हैं 29 प्रश्न, निम्नलिखित में से किस देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आह्वान किया था कि चलो भारत, भारत से जुड़ें? रूस में, ऑस्ट्रेलिया में, जापान में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। आपको बताना इसका क्या आंसर होगा। तो इसका आंसर होगा जापान में, इसका सही आंसर होगा। इसमें देखते हैं, डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक औषधि वैश्विक केंद्र भारत में कहाँ स्थापित किया गया? जयपुर में, दिल्ली में, जामनगर में, हरिद्वार में। याद रखिएगा पारंपरिक औषधि डब्ल्यू एच ओ ने कहाँ कराया? तो याद रखिएगा ये जामनगर आंसर होगा। लेकिन आपसे अगर पूछा जाए राष्ट्रीय आयुर्वेदिक संस्थान का मुख्यालय भारत में कहाँ है, उसका आंसर आप जयपुर लगाएंगे। ठीक है, एंटीबायोटिक कहाँ है? तो ऋषिकेश में है। ठीक है, अब उसके बाद मित्रों नेक्स्ट प्रश्न हम लोग जो है नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नए नए प्रश्नों के साथ। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताएंगे ताकि मेरा मोटिवेशन बना रहे और ऐसे ही आप लोग को वीडियो मैं बनाता रहूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।